Bihar ke Nateeje. Welcome to Aajkal 10:10 PM AamPress पे पॉलिटिक्स एंड करंट अफेयर्स। पूरे देश की नजर आज Bihar के नतीजों पर है। बहुत ही ओपिनियन पोल से, एग्जिट पोल से अलग-अलग किस्म के नतीजे देखने को मिल रहे हैं। अब एक तरफ एग्जिट पोल्स कहते थे कि महागठबंधन क्लियर मेजॉरिटी ले जाएगा। जब मैं नतीजों के ट्रेंड्स देख रहा हूं और कोरोना की वजह से ये नतीजों की काउंटिंग अभी पूरी नहीं हुई है, पर ट्रेंड्स बड़े इंटरेस्टिंग हैं। भाजपा और Tejashwi यादव की पार्टी में एक रेस लगी हुई है कि सबसे बड़ी पार्टी कौन सी होगी। अब ये दर्शकों इंपॉर्टेंट क्यों है ये समझिए। जब एक राज्य में इलेक्शंस होते हैं तो गवर्नर उस पार्टी को इनवाइट करता है गवर्नमेंट फॉर्मेशन के लिए पहले जो सबसे बड़ी पार्टी होती है, तो सबसे ज्यादा सीटें भाजपा को मिलेंगी या Tejashwi यादव को मिलेंगी, यह सवाल खड़ा होता है। अब प्रश्न आता है existing chief minister Nitish Kumar ji का। नीतीश और भाजपा, Nitish Kumar और भाजपा का गठबंधन हुआ। भाजपा ने तो बहुत अच्छा परफॉर्म किया Bihar के इलेक्शंस में, जहां तक अभी तक रुझानों का सवाल है, लेकिन Nitish Kumar की पार्टी डाउन चली गई। भाजपा ने पहले से ऐलान किया हुआ है कि नीतीश जी हमारे गठबंधन के चीफ मिनिस्टीरियल कैंडिडेट हैं, नतीजों का कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर महागठबंधन या सॉरी अगर गठबंधन भाजपा का और नीतीश जी का आगे निकलता है मेजॉरिटी मार्क से, तो Nitish Kumar मुख्यमंत्री बनाए जाएंगे। अब नतीजे इस तरह से आए हैं। अब सवाल खड़ा यह होता है कि देखो बीजेपी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है। आज भी मैंने देखा कि लोग ट्विटर पर कमेंट्स के अंदर ईवीएम के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं। ये ईवीएम के ऊपर बार-बार सवाल खड़े करना डेमोक्रेसी का मजाक लगता है मुझे। या तो इलेक्शंस ना कराओ ईवीएम के साथ, और अगर करा रहे हो तो कौन सी पार्टी जीतती है, एक या दूसरी, बार-बार उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह ना लगाओ। आप जब प्रश्न चिन्ह लगाते हो तो आप इलेक्शन कमीशन के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाते हो, जब आप इलेक्शन कमीशन के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाते हो तो आप भारत के संविधान पर, भारत की डेमोक्रेसी पे प्रश्न चिन्ह लगाते हो, वो मुझे ठीक नहीं लगता। तो जो नतीजे आए हैं, जो जनता जनार्दन जिसको भी वोट देना चाहती है, चाहे वो एक पार्टी हो चाहे वो दूसरी पार्टी हो, please remember it does not matter to me whether the Bhajpa is the biggest largest party और whether RJD is the biggest largest party. Congress का तो भट्टा ही बैठा हुआ है, 70 सीटें दी Tejashwi यादव ने कांग्रेस को लड़ने के लिए, उसमें सबसे कम स्ट्राइक रेट कांग्रेस का आया। अब कांग्रेस हैज टू रीथिंक कि कांग्रेस ऐसा क्या काम कर रही है कि इलेक्शन आफ्टर इलेक्शन कांग्रेस की बैंड बजती जा रही है। दूसरी तरफ भाजपा है, बहुत बड़े बड़े स्ट्रेटेजिस्ट हैं वहां पर, अमित शाह है और जेपी नड्डा है और ऑफ कोर्स नरेंद्र मोदी जो भारत के प्रधानमंत्री भी हैं, पर पहले इलेक्शंस के संदर्भ में वो एक भाजपा के लीडर हैं। तो Bhajpa is doing something right. Tejashwi Yadav at 31 years of age is getting a lot of votes. Congress, समझ में नहीं आता क्या हो रहा है कांग्रेस के साथ। लेकिन Aajkal में मैं सिर्फ यही कहूंगा, नतीजे आने दीजिए, आज नहीं कल आ जाएंगे। कोरोना के चक्कर में काउंटिंग कुछ पोलिंग बूथ्स में रुकी हुई है, उस बात से Tejashwi यादव को भी तकलीफ हो रही है कि 10 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में काउंटिंग रोक क्यों दी गई है, क्या कुछ हेरफेर होने वाला है, पता नहीं मुझे। मेरा फर्ज है, मेरा दिल है, मैं AaMPress पे AaMPress के दर्शकों को रात को दस बज के दस मिनट पे पॉलिटिक्स और करंट अफेयर्स में देश में या विदेश में क्या चल रहा है उसके बारे में एक छोटा सा वीडियो बनाओ। वीडियो हाजिर है, अब आपके ऊपर है आप इस वीडियो का क्या करना चाहते हैं। अच्छा लगे तो शेयर कर देना, नहीं अच्छा लगे आपकी पार्टी के विरुद्ध कुछ बोला अगर इस वीडियो में मैंने तो आके गालियां दे देना भाई, और क्या कर लोगे, कोई टेंशन नहीं आपा नूं, ठीक है ना जी। जय जनता जी, ठोको शेयर जी।